Welcome to RAJAN ITI YouTube channel. इस वीडियो में जानेंगे जो INSTRUCTOR की भर्ती आई है Mazagon Dock Ship Builders Limited, Bharat सरकार का उपकरण ये है, ठीक है। यहाँ पे क्या होता है कि जो ट्रेनिंग दिए जाते हैं, ठीक है, तो ट्रेनिंग में INSTRUCTOR की भर्तियाँ निकली हैं। अगर आपका भी ये ट्रेड है तो अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप सी आई टी एस किए हुए हैं, ठीक है, सी आई टी एस किए हुए तो बहुत अच्छी बातें हैं, आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर सी आई टी एस नहीं किए हुए तब भी आप अप्लाई इसको कर सकते हैं। इसकी पूरा डिटेल इस वीडियो में जानेंगे। आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे इन्होंने लिखा है अनुबंधित प्रशिक्षक कॉन्ट्रैक्ट INSTRUCTOR की नियुक्ति हेतु अधिसूचना। अब जब यहाँ पे आगे आप बढ़े बढ़ेंगे तब आप देखेंगे कि यहाँ पे कुछ ट्रेड है इन्होंने मेंशन किए हैं, जैसे ड्राफ्टमैन मैकेनिकल की पद की संख्या एक पोस्ट है। उसके बाद इलेक्ट्रीशियन, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक, ठीक है, इसकी एक है। उसके बाद फीटर, रिगर की दो सीटें, पाइप फीटर की एक सीटें, इस प्रकार से सीटें दी हुई है, ठीक है। वेल्डर के लिए एक सीटें, उसके बाद employability skill and soft skill की एक सीटें, सांकेतिक भाषा द्विभाषीय प्रशिक्षक के लिए एक सीटें। तो ये आपकी सीट है, ठीक है। आप ज़रूर अप्लाई करें क्योंकि यहाँ से आपको आगे जाने की मौका मिलेगा। अगर एज की बात की जाए तो 45 साल इसकी एज है। अब यहाँ पे आप आगे बढ़ेंगे तो आप देख सकते हैं क्या-क्या चाहिए। Website, draughtsman, mechanical, fitter, pipe fitter, ये सब के लिए क्या चाहिए यहाँ पे देख सकते हैं। 10वीं कक्षा उत्तीर्ण होना चाहिए। उसके बाद उद्योग या शिक्षण या प्रशिक्षण में 5 वर्ष के अनुभव के साथ संबंधित व्यवसाय में राष्ट्रीय शिक्षुता प्रमाण पत्र परीक्षा उत्तीर्ण चाहिए। इसका मतलब यह है कि यहाँ पे देख सकते हैं उद्योग या शिक्षण, ठीक है, 5 साल का एक्सपीरियंस चाहिए। उसके बाद बताया है कि उद्योग या शिक्षण प्रशिक्षण में 3 वर्ष के अनुभव के साथ मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, प्रोडक्शन, उसके बाद इलेक्ट्रॉनिक, ये सारे के लिए प्रौद्योगिकी में डिप्लोमा होना चाहिए। उसके बाद आगे बढ़ेंगे तो आगे यहाँ पे आप देख सकते हैं एम्प्लॉयबिलिटी एंड सॉफ्ट स्किल के लिए एमबीए या बीबीए 2 वर्ष के अनुभव के साथ चाहिए।
उसके बाद यहाँ पे आप आगे बढ़ेंगे, आप यहाँ से देख देख सकते हैं। उसके बाद हम यहाँ पे आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे वेतन की बात की जाए कितने आपके पर मंथ मिलने वाले हैं, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं उन्होंने लिखा है उम्मीदवार को 1200 प्रत्येक कार्य दिवस। इसका मतलब ये हुआ कि जितना दिन आप वहाँ काम करेंगे, वर्किंग आवर जो रहेंगे, वर्किंग डेज जो रहेंगे, उसमें आपको 1200 रुपया का डेली मिलेगा, साढ़े सात से पाँच बजे तक, ठीक है, आपको वहाँ पे रहना होगा। उसके बाद चयनित उम्मीदवार, ठीक है, टीए डीए सेवानिधि लाभ अन्य सुविधा के पात्र नहीं होंगे, यानी ये सब आपको नहीं मिलेंगे, ठीक है। उसके बाद आगे बढ़ेंगे, जो मेन है वो देखेंगे। अगर इसकी सिलेक्शन प्रोसेस चयन प्रक्रिया की बात की जाए तो यहाँ पे आप देख सकते हैं चयन किए जाने वाले उम्मीदवार को वन रेशियो ट्वेल्व के अनुपात में आपको आमंत्रित किए जाएंगे, ठीक है, यानी एक सीटी पर कितना को बुलाया जाएगा, बारह को बुलाया जाएगा। उसके बाद आगे क्या होगा, मूल सत्यावेजों का सत्यापन होगा, ठीक है, ये सारी चीज़ें चाहिए। उसके बाद फिर आगे बढ़ते हैं तो आगे यहाँ पे देखते हैं अनुभव, ये भी देखा जाएगा। उसके बाद जाति प्रमाण पत्र, ये सारी चीज़ें होंगे, ठीक है। अब यहाँ से जब आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं नियोजन पूर्व चिकित्सा जांच, ये भी होगा। अब आपको इसको अप्लाई कैसे करना है, अप्लाई करने के लिए यहाँ पे देखिए वेबसाइट दिया हुआ है, यहाँ पे आपको जाना है, ठीक है। वेबसाइट पे आपको ये जो वेबसाइट है यहाँ पे आपको क्रोम या गूगल में खोलना है। वहाँ पे जाने के बाद आप यहाँ से देख सकते हैं, यहाँ पे भरने के लिए डिटेल बताया गया है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं, इस तरह से आप वहाँ क्या करेंगे, अप्लाई करेंगे, ठीक है। फॉर्म अप्लाई करने के लिए दिया हुआ है। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका जो फी लगने वाला है वो एक सौ रुपया लगेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये सारी चीज़ें आपको चाहिए भरने, क्या-क्या चाहिए, दस्तावेज क्या-क्या आपको अपलोड करना है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। उसके बाद वैध पहचान पत्र, जाति प्रमाण पत्र, ठीक है। अगर यहाँ पे ये सारी चीज़ें आपको भरना होगा। उसके बाद आगे चलेंगे, आगे चलेंगे तो यहाँ पे जो ज़्यादा इम्पोर्टेंट है वो देखेंगे, ठीक है। अगर कोई दिक्कतें आती है तो इस पे आप संपर्क कर सकते हैं, यहाँ पे नंबर भी दिया हुआ है इसका ऑफिस का, यहाँ से आप कर सकते हैं। अगर इसकी ऑनलाइन की बात की जाए, ऑनलाइन 24 मई से, ठीक है। लास्ट डेट की बात की जाए 14 जून, ठीक है। उसके बाद 25 जून से आगे की जो है प्रोसेस शुरू हो जाएंगे। उसके बाद जब आगे बढ़ेंगे तो आ, यहाँ पे चलिए, यहाँ तो इन्होंने बताया है कि क्या इसके है, तो ठीक है। तो यहाँ पे वेबसाइट पे आप जा करके इस फॉर्म को ज़रूर अप्लाई करें, ठीक है, क्योंकि अगर आप देखिए सी I T S अगर आपकी कंप्लीट है तो आपको चांसेस यहाँ पे ज़्यादा बनेंगे मेरिट लिस्ट बनने का, ठीक है। इस वीडियो में इतना ही, thank you.